नमस्कार, आरिया न्यूस देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ पलवी सेंग पधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने करनाटक के शिव मोगा में 455 करोड रुपए की विक्सित किये गए एरपोट का उद्खाचन कर दिया है उद्खाचन कारिक्रम को संबोधित करते हुए पधान मंत्री मोधी ने कहा कि ये केवल एक एरपोट नहीं है बलकि शेद्र के जवानों की नई उड़ान है पिम मोधी ने कहा कि पिछले कुछ सालों में करनाटक का विकास जो प्रगती पत पर दोड़ रहा है पिम ने आगे ये भी का कि साथियों हम सब जानते हैं कि गाड़ी हो या सरकार जब डबल इंजिन लगते हैं तो उसकी स्पीड बढ़ जाती है बीजिबी की डबल इंजिन सरकार एक और बड़ा बदलाव लेकर आई है पहले जब करनाटक के विकास की चर्चा होती थी तो ये बड़े शहरों के आसपास नहीं तक सीमित रहती थी लेकिन डबल इंजिन की सरकार ने इसे गाउं तक पहुंचना आने का लगातार प्रयास किया है और शिव मोगा का विकास इसी सोज का परिणाब है सबसे उपजाओ खेत्रों में से एक है यहां जिस प्रकार फसलों की वराइटी पाई जाती है वजिक्षेत्र को एग्रिकल्चर हब के रुप में स्थापित करता है चाय, सुपारी, मसालों से लेकर भांती भांती के फल सबजी हमारे शिव मोगा विस्तार में होते हैं शिव मोगा के नेचर, कल्चर और अग्रिकल्चर को बढ़ावा देने के लिए एक बहुत बड़ी जरुरत यहां थी यह जरुरियत, कनेक्टिविटी की है, अच्छी कनेक्टिविटी की है डबल इंजिन सरकार इस जरुरत को पूरा कर रही है एरपोर्ट के बनने से स्थानिय लोगों को सुवीज़ा तो मिलेगी देश विदेश के टूरिस के लिए यहां आना आचान होगा जब टूरिश आते हैं, तो वो अपने साथ डॉलर और पाउंड लेके आते हैं और एक प्रकार से रोजगार के आउसर भी उसमें ही होते हैं जब रेल कनेक्टिविटी बहतर होती है, तो सुवीज़ा और टूरिजम के साथ साथ किसानों को भी नए बाजार मिलते हैं किसान अपनी फ़सल कम किमत में देश बर के मार्केट तक पहुचाते हैं साथियों जब सीम होगा और सुप्रीम कोच ने शिशस्त्र बलो के पात्र पेंशन भोगियों को वन रैंक वन पेंशन के बकाया का अग भुकतान किष्टों में करने संबंधी रक्षम अंत्राले के 20 जन्वरी के पत्र को लेकर कड़ा रुक इक्तियार किया है CGI DIY चंद्रचूर की अध्यक्षता वाली पीछ ने मंत्राले के संचिफ के जरिये जारी किये गए इस पत्र पर एतराज रता है उन्हें अपना रुक साफ करते हुए कहा कि एक व्यक्तिगा थलफ नामा दाकिल करने का निर्देश है CGI DIY चंद्रचूर की अध्यक्षता वाली पीछ ने कहा है कि अब सचिफ को कहिए कि हम 20 जन्वरी के पत्र को लेकर उनके किलाब कारवाई करने जा रहे है या तो इसे वापिस लिया जाए नहीं तो हम रक्षा मंत्राले को अवमानना नूटिस चारी करने जा रहे है नयायक प्रक्रिया की पवित्रता बरकरार रखनी होगी इस पीड में नयायमूर्ती ने पीएस नरसिम्हा और नयायमूर्ती जेबी पादरी वाला भी शामिल रहे दिल्य के रॊपमूखे मंत्री वानिस सोधिया को CBI ने शुराब गोचालेस से आठ गुछते की पूचता अचके बाद गिरफतार किया बताये गया है कि सिसोधिया CBI की जवाच में उसा योग नहीं कर रहे थे इसके बाद उन्हें गिरफ़तार किया गया है मनीश सिसोधिया की गिरफ़तारी पर अमादमी पाठी के राश्र सेयोज़क और दिल्ली के सीम अर्विंट के जिवाल का एक बयान सामने आया है कि जिवाल ने कहा है कि मनीश बेकसूर है और जन्ता इसका जवाब जरूर देगी उन्होंने ये भी कहा कि इससे हमारा और संगर्श मजबूत होगा जो 24 घंटे देश की सेवा में लगे रहते हैं पूरा देश देख रहा है कि किस तरह से उन्होंने गरीबों के बच्चों को अच्छा भविश्य देने के लिए उन्हें अच्छी शिक्षा देना शुरू किया था पिछले 75 साल में शायद ये पहला शक्स है जिसने हर गरीब के घर में एक उम्मीद जताई थी रिक्षे वाला मजदूर किसान गरीब आदमी कि उसका बच्चा भी बढ़ा हो कि उसको अच्छा भविश्य मिल सकता है सरकारी स्कूलों का काया कल्प किया था एक शरीफ आदमी है मनीश और फिरोजबाद से खबर है जोहां से एक दिल धालाने वाली घटना सामने आए यहां प्रेम प्रसंग के चलते ग्यारत साल के जुशान की माने नहर में उसे फेक दिया पांच दिन के बाद जिशान का शव यूपे के जुनपति टावा के थाना बलराई नहर से मिला है फिलाल पुलिस ने जिशान की मा और चाचा को गरफतार कर लिया है और उन्हें नियाएक सुरक्षा में जेल भीश दिया गया और उत्रप्रदेश की प्रयागरास से खबर है जो राजू पाल रत्यकांट के मुखे गवा उमेश पाल की दिन दाड़े गोलियां बरसा कर और बं बरसा कर रत्यकर दे गई हमें बड़ा ही दूख है पूरे उत्तरप्रदेश में जो पिर्यागराज में बमों से और गोलियों से जो हत्या हुई है उमेश पाल की दो हजार पांच में भी अतीक एमद जो माफिया है उत्तरप्रदेश का जो जेल में है उसके गुर्गों ने दर्दनाक जो हास्षा किया है पिर्यागराज में उसकी हमारा पाल समाज आज पूरे उत्तरप्रदेश में इसकी हत्या की कड़ी निंदा करता है और दिली के जिप्टेश सीम आनीश सोध्या की गिरफथारी पर गोरगपूर की सांचवर्थ रवी किशन ने आमादमी पाठी से कई सवाल किये हैं रवी किशन ने हमादमी पार्टी को कटगेरे में खड़ा करते हुए कहा शराब गोचाले में दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा उन्होंने का है कि अब ये देखना महत्वपूर्ण होगा कि शराब गोचाले का मास्टरमाइंड आखिर कौन है उन्होंने ये भी कोई ऐसे अरेस्ट नहीं होता उन्होंने इतने सिम कार्ट क्यों तोड़े इतने मोबाइल नंबर क्यों बदले वो कुछ जवाब नहीं मिला जब CBI जवाब में उन्होंने मदद नहीं किया घोटाला किया था क्या घोटाला केजरिवाल जी किये है अभी तो बात और आगे बढ़ेगी कि जनता को असली चहरा अब पता चलेगा कि कैसा चल किया जा रहा था शराब नितियों में इतना बदलाव किसको फायदा देने के लिए कि अब सब बाते आएंगी कि इतने हजार करोड का फायदा हुआ कहां और उमेशपाल अत्याकांड को लेकर उत्तर प्रदेश के मुख्य मंत्री ने सदन से याश्वस्ट किया था कि माप्रियां को मिट्टी में मिला देंगे और सुमवार को इसकी जोलग भी देखने को मिली पर अब मिली जानकारी के अनुसा प्रियागराज के नहरू पार्क में अतीग गैंग से जुड़े बदमाश अरबास का सुमवार को इंकाउंटर हो गया है पता यह जा रहा है क्यों मिश्पाल के अत्याकान की दौरान अरबास क्रेटा का चला रहा था जोसे नहरू पार्क में बदमाश का एंकाउंटर हुआ है वो मिश्पाल के घर से करीब दो किलो मिटर दूर है अर आगरा जुला मुख्याले पर मनिश सोधिया की किरफतारी को लेकर मादमी पार्टी ने विरोध प्रदर्शन किया इसमें आपको बदा दे कि आमादमी पार्टी के तमाम कारे करता हुने प्यमोदी और अजानी के खिलाब चम करनारे लगाए है सिसोधिया को भी छोड़ने की मांगी गई और तस्वीरों में आपको दिखाते चलें कि आप देख सकते हैं तालिया बजा कर मनिश शिशोधिया जी के गलत तरीके से उनको जो पकड़ा गया है हैरस करा जा रहा है सीबी आई का दुरूपयोग हो रहा है यही बिल्कुल सेम प्रकरण संजे राउट जी के साथ में हुआ यही सेम प्रकरण सतें जैन जी के साथ में हुआ मिलता कुछ नहीं है लेकिन परेशान करने के नियद से अब है क्या दिक्कत क्या है हमारे राष्टरी इस्तर पर अगर हम देखते हैं मिर्जापूर में भी अमाद्मी पार्ठच के कारेकर्टाओं ने प्दर्शुन किया है इस बीच कारेकर्टाओं ने जुला मुक्धमे के आरोप में गिरफतारी का विरोज जताय जा रहा है हमारे मनीशन से जी को निराधार परी के से गिरफतार कर लिया गया है इस गिरफतारी का विरॉत कर रहे हमारे सांसन संजेशूंग जी गोपाल राएजी और इसके अलामां बहुत सारे प्रकृता साथ हुआ और हमीरपूर से खबर है जो जलादी कारी ने एक नई पहल की है टीम ने वृद्धा अश्रम में रह रहे करीब 41 लोगों को चुत्रकूर धाम के लिए हरी जंडी दिखा का रवाना किया इज़ान बुज़र्गों के चेहरे पर खुशी साफ नज़र आई है अलग नव में तुफानी चौहान की हत्या का पुलिस ने खुलासा करते हुए आरोपी राम नरेश को गरफ्तार कर लिया है आरोपी के पास से आला कतल भी बरामत किया गया मिली जानकारी के मताबक आरोपी ने पहले तुफानी चौहान के साथ बैठ कर शराब पी और फिर पैसों को लेकर दोनों में कोई विबाद हुआ जिसके बाद आरोपी ने तुफानी चौहान की हत्या कर दी पूरी को एक मुकदमा लिखा गया था अनाचिनट छेत्र में प्रेवले राइन के किनारे फूसुका पुर्वा ग्राम के अंतरगत वीरान में एक व्यक्ति की शव मिला था जिस पर चोटों की निशान थे उस समद में पहले अग्यात व्यक्ति की सिनाक्त हम लोग के सामने एक चुनोती थी विभिन ने मीडिया के साथ में और आयोध्या जुले की विकासखन तारुन से खबर है जहाँ पर प्रदान संगचन के विकासखन तारुन के अध्याक्ष सुरेश कुमार सेंग के अने तृतु में करीब एक दर्जवन ग्राम प्रदान तेसील में इस सिते स्टेम की कारियाले पर पहुंचे और अपना वि सरकार के संगटे थी तो के विपरी थे संगठन ने इस दोरान ये भी का और चिताब नहीं दी कि अगर समधान नहीं किया गया तो चार मार्ट से प्रदान संगचन हैदर गंच में धरने पर बैठने के लिए बात दे होगा कि अगर पंदरा दिन के अंदर इसका हल हो जाता है तो ठीक है नहीं कि हम लोग पैस्टियल परिशन में धरना देंगे प्रदान का प्रदान का प्रदान के लिए प्रदान के उपर रोजगार शुपत के उपर दो अन्य नहीं के साथ उनके साथ हमने धरने के लिए और अब रुप करेंगे पट्याला का जो हां से खबर एक ही शेयर की पज्जाबी यूनिवोसिटी में जगडा हुआ और ये जगडा खुनी संगर्श में तब्दील हो गया इसमें 20 साल के नौजवान की जान चली गई तेज़ार हत्यार से उस पर अमला किया गया परिवार का इस्वक बुरा हल है और पुलिस ने मामना दर्चकर कारवाई शुरू कर दे है कि रोज और जाना दी तरह आपने जिर्वश्टे जानता सी कि बीट है कर रहे हैं कि दो पेड़ परा आने जी बहुत लाई कर साव बच्चा सी या पर आज तक केस प्रवार्दी कदे पुल्डाई चगडा जब बच्चा कसी रुमी कदे पुचा बोर बोले होगे आसी सोच अज में परेमा नाण कह रहे हैं के पाउ कार्ण की बने लडाई कारण ता सुनने चाया बी कोई और बच्चा दी लडाई होई सेुझे यह सेड ने खड़ा सी घ्रा सिक उत्थे भी पता कर यह सुनने ची भी आया को चन्यार दोस दस्रे या या यह तरा सेड़ ने कदे ने और फिरोस्पूर में पंजाब पुलिस की तरफ से शहीद भगस सिंग स्टेडियम के बाहर नाका लगाया गया इस बीच एस पीजी ने एक बोलेरो गाड़ी को रोका जोसके आगे रेड बोल लाइट लगी हुई थी और बोलेरो गारी का चौलान काड़ दिया गया है उसे थाने में भी बंद किया गया दरसले स्टी ने लोगों से अपील की है कि रेड बोल लाइट का उपयोग ना करे जिससे की व पुलिस ताना चरहटा से खबर है जहांपा राधीन आते हो एक शेत्र न्यू मॉडल टाउन में विवास हमारों के दौरान लगे डीज़े पार्टी में एक व्यक्ति ने शराब के नश्राब अब नहीं साथियों के साथ ताबर तोड़ गोलियां चलाई है गोली की सूश्रा मिलते ही एस पी कवर प्रित सिंग और थानव प्रभारी गुर्विंदर सिंग मौके पर पहुंचे पुलिस टीम के साथ फिलाल पीरित की शिकायत पर मामना दर्श कर लिया गया है अब पुलि बड़े शातर तरीके रेनाल अन्जाम देता सी आपने आपनों सीसी टीवी दी फोटेज तो लकाउंदे होएं थी फोटेज तो लकाउंदे होएं ती फोटेज दी हाइट तो उपर जाके फिरो मंदर्दवे चुनाने एंटर कीता सी गया अब वो माफियाओं पर रिवाडि जुला प्रशासन की पहनी नजर है। दिवान टेक चुंद क्लब की जमीन पर अवैद निर्मान पर प्रशासन का बुल्डोजर चला है। बता दे आपको कि नगर परिशत की तरफ से कारवाई की गई। रिवाडि शेहर में और कई और नगर परिशत के आदेश अनुसार आज इसको अम्मी की अगवाई में नवस्त कर दिया गया। जो जमीन लगातार विरोध हो रहा है कि प्राइवेट सरकारी जमीन है। इस बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है। हमारे तो यह है कि बिना अनुमतिके अवेद निर्मान किया गया। दूस्वाट कर नोटिस देखा वेद निर्मान को हटा है। परिवहन वन भूमी पट्टा से किया जा रहा है। सड़क निर्मान कारे में लगे वाहन को भी टिप्टी रेंजर ने अपने ही रिष्टतारों से कहकर लगवाया है। यहां पर एक बड़े ब्रश्टाचार की और संकेत दिया गया। साथ इस सवन में मुक्य वन संरक्षक बस्तर मौम्मद शाहिद से बात करने पर उनोंने काये कि मामलत संग्यान में हैं। जो भी दोशी होगा उस पर कारवाई होगे। प्रेज बहार से माच कोट तक वहां के तिराः वहां तक बोले बीम का देंवाल हो रहा है। मुरब का वैद उतखर्टन्क किया गया है यह आप अभी जया हम को बता रहे हैं तक वहां के जो ती रहा है वहां तक डबली बीम का जहां हो रहा है जगदलपूर पर पडोंगरी गुड़ा से गयनेस बार रोड कुरंदी गयनस बार कौन बोला है ले जाने के लिए फारेश्ट वाल डिप्टी साफ क्या नाम उनका लचू मरकाम कब से लेके जा रहे हैं 25 सब्सक्राइब किसी गाड़ियां है उद्री का है उसका बाई का बाई बाईन का मतलब पूसर अर्टरप्रदेश सरकार माहिलाओं की सुरक्षा को लेकर लाख दावे करती नज़र आती है लेकिन अपराद माहिलाओं और किशोरियों के साथ थमने के नाम नहीं ले रहे हैं ऐसे ही मामला सामने आ है जनपद मैनपुरी से जहां पार बेवर धाना शेत्र का मामला है एक काउ में देखने को मिला है एक दस साल की किशोरी के साथ पड़ोस के ही शक्स ने दुशकर्म किया है फिलाल पुलिस ने इस मामले पर F.I.R. दर्चकर आरोपी की तलाश शुरू इसके शार इंट इसकाम किया है अच्छा कहा की गटना है यह लोग है जो गटना वो अंजाम दिया कौन लोग है वो तरस्थिया पुरा मामला है वो लड़की की पिताजी संतोश कुमार थाने पाय उन्होंने सिकायत की कि मेरी लड़की के साथ पड़ोस में लेने वाले रा आराओं में अपराद का पंजिकान हुआ है और लड़की को मेडिकल के लिए भिवा दिया गया है वर रामू के पकड़ने के लिए पीम बना दी है तो पकड़ने के लिए और अमरिस्टर से कबर है जो रानी का बाग में पीनबी बैंक में लूट करने वाले दोनों आरोपि को पुलिस ने गिरिफतार किया है पुश्टाश में आरोपियों ने खुलासा किया कि कथुनगल में बैंक लूट की घटना को भी इनी लोगों ने अंजाम दिया था अलादिकारियों की माने तो आरोपियों से अब तक करीब 24 लाक रुपे बरामत किये जा चुके हैं वरद सब्सक्राइब करें अगे फदर इन्वेस्टिकेशन का दे हुआ है कर दो नंगलाली जड़ी सीगी बैंक रॉप्तियों वी सॉल्ग का लिए और ये सारा पंजाब में पूर्फ सैनिको के लिए उनमर काफी आक रोश बढ़ता जा रहा है बता दें आपको पूर्फ सैनिको की तरफ से के लिए बनाए गई थी लेकिन इस सरकार ने बिना नोटिस दिया स्कीम खत्म कर दी तो वहीं पूर स्यनिकों का ये भी कहना है कि सरकार इजलास से पहले बात करें और मामले का हल निकाले और आपरेली में डिप्टी सीएम मनीश से सोधिया के किरफतारी को लेकर आमादी पार्टी की पतादिकारियों ने राश्पती के नाम संबोधित ग्यापान सिटी मजिस्ट्रेट को सौपा है दिप्टी से मनीश सोधिया को गिरफतार के लिया गया और गिरफतारी के बात से नाराज आमाद में पार्टी की कारे करताओं ने धर्णा प्रदर्शन करते हुए कलेक्ट्रेट जा पहुँचे जलादी कारी मौरा श्रीवास्तप के माध्यम से राश्पती के नाम ग्याप पार्टी का फाउंडर हूँ यहां का और आमादी पार्टी पार्टी पैदा करने में आपके मीडिया जगत नहीं जानता है कि मेरे अंदोलों से रहीला है मैंने बारा-बारा दिन तेरा-तेरा दिन के अंदोलन किये इसलिए अंदोलन किया तक ही देख बदलेगा खुद रिमांड वांगा था और अदालत ने अमित रतन का दो मार्शता का पुलिस रिमांड दे दिया है